rajasthan के भीलवाड़ा से एक चौंका देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ पर एक गरीब परिवार की 24 साल की लड़की को पंचायत ने 10 लाख रुपए का जुर्माना देने के लिए ऑर्डर किया है और ये जुर्माना जब लड़की और उसके परिवार वाले नहीं दे पाए तो फिर पंचायत वालों ने इस लड़की को परेशान किया, जिसके बाद मामला पुलिस तक पहुंचा। पुलिस को जब लड़की ने अपनी कहानी सुनाई तो फिर सभी दंग रह गए कि हम किस सदी में जी रहे हैं, लेकिन अभी भी कुछ पुरानी चीजें हैं जिनकी बेड़ियां औरतों के पैरों में बांधी गई है। इस लड़की ने बताया कि मई 2022 में इसकी शादी हुई थी। शादी के बाद इनकी कम्युनिटी में वर्जिनिटी टेस्ट होता है। इस वर्जिनिटी टेस्ट में लड़की फेल हुई, जिसके बाद ससुराल वालों ने लड़की के खिलाफ पंचायत बिठा दी और लड़की की मार पिटाई भी की गई। पंचायत में लड़की के पेरेंट्स ने बताया कि उनकी बेटी वर्जिन इसलिए नहीं है क्योंकि उनकी बेटी का शादी से पहले एक बार रेप हो गया था। आयुब खान नाम के लड़के ने बेटी के साथ रेप किया था। लड़की के माँ-बाप ने कहा कि हम आयुब खान के खिलाफ कंप्लेंट भी दर्ज कर रहे हैं, आप अभी अपना फैसला मत सुनाओ। बावजूद उसके 31 मई को पंचायत ने लड़की वालों पर फैसला सुना दिया। 10 लाख रुपए लड़की वालों पर जुर्माना लगाया गया। जुर्माना इस बात का क्योंकि लड़की वर्जिन नहीं है, वो वर्जिनिटी टेस्ट में फेल हुई है, इसीलिए कुछ रिचुअल्स हैं जो हमें निभाने पड़ेंगे। लड़की वाले ये पैसा नहीं दे पाए, जिसके बाद लड़के वालों ने लड़की वालों को परेशान किया और मामला पुलिस तक पहुंचा। जहां इस खबर ने सभी को चौंका कर रख दिया, वहीं बात करें उस लड़की की या उसके आसपास के गांवों की या उसकी कम्युनिटी की, तो ये वर्जिनिटी टेस्ट जो टर्म है उनके लिए नई बात नहीं है, बल्कि ये उनकी कम्युनिटी में एक रिवाज है। सांसी कम्युनिटी है जहां पर कुकड़ी प्रथा के रूप में ये वर्जिनिटी टेस्ट किया जाता है। इस वर्जिनिटी टेस्ट में जैसे ही कोई लड़की शादी करके अपने ससुराल आती है और पहली रात जो सुहागरात कही जाती है, उस रात जब पति पत्नी संबंध बनाते हैं तो उनके बेड पर वाइट बेडशीट बिछाई जाती है और अगर वाइट बेडशीट पर ब्लड के मार्क्स आए तो फिर वो बेडशीट पूरे परिवार को दिखाई जाती है और परिवार खुश होता है कि लड़की जो है वर्जिनिटी टेस्ट में पास हो गई। और अगर बेडशीट पर ब्लड नहीं आता है तो लड़की वर्जिन नहीं, जिसके बाद लड़की और लड़की के घर वालों के साथ ये सारी हरकतें होती है।